हाईकोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जाएगा। स्कूलों में हिजाब बैन के विरोध में आ, सुप्रीम कोर्ट में अब इस फैसले को हाईकोर्ट के फैसले को चुनौती देंगी छात्राएँ। स्कूलों में दरअसल आपको बता दें कि अब से थोड़ी ही देर पहले हिजाब बैन को सही ठहराया है। कर्नाटक हाईकोर्ट ने कहा कि कर्नाटक सरकार का फैसला संवैधानिक है। हिजाब पर ऐतिहासिक फैसले में हाईकोर्ट ने क्या कहा, ये आपको बता रहे हैं। हिजाब इस्लाम का जरूरी हिस्सा नहीं है, हिजाब पहनना।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फजल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। आज का फिर हमारे लिए सियाह दिन है मुसलमानों के लिए, जो हमारी शरीयत में मुदाखलत करते जा रहे हैं। ये कमज़र्फ़ की औलादें, ये देश द्रोही साले, ये देश के दुश्मन जो देश में अमन अमान नहीं चाहते, देश में एकजहती नहीं चाहते, पूरी हमारी गंगा जमुना तहजीब को ये लोग उलट कर रख दिए। दुनिया में हर तरफ थू थू हो रही है। अब ये रही बात ये अदालत अदालत का जो फैसला है कर्नाटक हाई कोर्ट का, इसका स्क्रिप्ट तो आप लोगों को पता है, ये आरएसएस वाले और बीजेपी वाले लिखे हैं। सिर्फ पढ़ के सुनाना था, जस्टिस को पढ़ के सुनाया उन्हें, क्योंकि उनकी तनख्वाह पे काम करता, उनके इशारे पे काम करता, और उन्हें खुद वही जहनीत का है, उन्हें खुद वही जहनीत का है जहाँ से मुसलमानों को मिटाने की बात करते हैं लोग, इस्लाम को मिटाने की बात करते हैं इस भारत से, इस देश से। लेकिन इनकी नस्ल नस्ल मिट जाएगी, इनकी नस्ल नस्ल मिट जाएगी, लेकिन इस्लाम दिने दिन पे और बढ़ता रहेगा। यहाँ तक कि आप लोगों को बता दूं, जहाँ के यहूदी यहूद में है ना, वहाँ पे तक वो लोग इस्लाम कबूल कर रहे हैं, मुसलमान बन रहे हैं, जो इनको देखा नहीं जा रहा। और इन्हों अखंड भारत बनाने की चक्कर में इन्हों हिंदू राष्ट्र बनाने की सोच रहे हैं। इसलिए ये लोग हमारी शरीयत में मुदाखलत कर रहे हैं, हिजाब बुरखे के ऊपर पाबंदी आयद करें। और इनकी होमी आँख कर्नाटक हाई कोर्ट भी मिलाया, बोला ये इस्लाम से, मुसलमानों से बुरखे का और हिजाब का कोई लेना देना नहीं है। अब ये काबिल पढ़ा लिखा अनपढ़ को हम कैसे समझा सकते हैं? पढ़े लिखे लोगों को नहीं बोल सकते हैं ना भाई। पढ़े लिखे अनपढ़ जो है उनकी दुनिया अलग रहती है, उनकी किताबें अलग रहती है, उनकी सोच अलग रहती है। लेकिन मैं आप लोगों को ये बता दूं और आप लोगों से एक दर्दमंदाना मेरी अपील है, एक दरख्वास्त है मेरी, मेरी माँ और बहनें हिम्मत मत हारो। आप लोग, आप लोग हिम्मत मत हारो। आप लोग ने दुनिया को बता दिया है कि मुसलमान बच्चियाँ दुनिया में सबसे आगे हैं। आप लोग इस्लाम की वो शहजादी है जो फ़ख्र कर सकते हैं आप लोगों के, आप लोगों के ख्यालात पे, आप लोगों की बहादुरी पे, आप लोगों की हिम्मत पे सलाम पेश करता हूँ मैं।
बहरल कैफ अभी हाई कोर्ट का तो जजमेंट आ गया, ठीक है। अभी आप लोग मेहरबानी करके आप लोग सुप्रीम कोर्ट के पे दस्तक दे, आप लोग सुप्रीम कोर्ट में चले जाएं। देखिए वहां पे तो टाइम नहीं लगेगा, जल्दी जजमेंट आ जाएगा। और हमको मालूम है वही जजमेंट आएगा। आप लोग भी हिम्मत मत हारो, वही आना है। आरएसएस जो चाहती वही होगा, क्योंकि आरएसएस के इशारे पे यहाँ की अदालतें भी वही काम करती है, ये तो हमको खुद भी मालूम है। लेकिन मेरी जो वकील है, एडवोकेट है ओआईसी के, उन्होंने सुबह में ये कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को लेकर इंटरनेशनल कोर्ट पे में जा सकते, हाई कोर्ट के जजमेंट से इनको वो देखते नहीं है और नज़र से। तो सुप्रीम कोर्ट को जाइए। मेरी माँ और बहनों, आप लोगों से एक दर्दमंदाना अपील है, और मेरे उन वकील भाइयों से जो अभी तक आप लोग आप लोगों ने जो कानूनी लड़ाई लड़ी है, आप लोग एक मरतबा सुप्रीम कोर्ट भी जाइए, भला फैसला कुछ भी हो, आप लोग हिम्मत ना हारे, आप लोग हिम्मत ना हारे। हिम्मत मदा तो मदद खुदा। अब इनका क्या हो गया, जैसा बाबरी मस्जिद को जैसा चाहे वे लोग, जैसा वो यानी जो अनदेखी की गई इस्लाम को और मुसलमानों को लेके, वो लोग वही चक्कर में वैसे होगा समझ नहीं। लेकिन ये लोग को पता है अभी सारे मुसलमान और सत्तावन इस्लामी ममालिक सारे एक हो चुके हैं इस हिजाब और नकाब और बुरखे के मसले को लेकर। आज ये लोग ये हिजाब की बात कर रहे हैं ये लोग। अब ये हमारी माँ और बहनों से एक ही दर्दमंद दर्दमंदाना अपील है मेरी, आप लोग सुप्रीम कोर्ट जाए, अगरचे वहाँ का जजमेंट आ गया हमारे साथ हुआ ठीक है, अगरचे हमारे खिलाफ हुआ तो हम वो लेकर इंटरनेशनल कोर्ट जा सकते। ये कहना था वहाँ के लॉयर साले अदवानी साहब का। ठीक है, इंशाअल्लाह ताला आप लोगों से अपील है मेरी, अगरचे आज आप लोग ये हिम्मत नहीं दिखाए तो यकीन मानिए ये लोगों के जो मंसूबे चल रहे हैं, ये लोगों की जो बातचीत चल रही है, ये लोगों के जो साजिशें चल रही, अजान को भी बंद करने के लिए बिल तैयार हो रहा है इनके पास। अभी बता दूं मैं, क्योंकि वो आसाम का वजीर आला जो है उन्हें और यूपी के जितने जो जीत के आए हुए हैं वो लोग अभी से, जबकि अभी शपथ भी नहीं लिए वो लोग, लेकिन ये गंदी सोच उनके सामने आ चुकी है। अब न अजान के बाद ये लोग नमाज पढ़ने पर भी पाबंदी आयद करेंगे। अगरचे हम खामोश बैठे रहे तो ये लोग अजान के बाद सीधे सीधे नमाज पे भी पाबंदी आयद करेंगे। इसीलिए मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, हमको पुरअमन रहना है, हमको पर अमन रहना है और एहतियात भी बरतना है, लेकिन हमको इतनी भी खामोशी खामोश नहीं रहना है। जो हमारे इस्लाम को मिटाने की बात करते, जो हम मुसलमानों को मिटाने की बात करते, इनकी नस्ल नस्ल ख़त्म हो जाएगी, इनकी नस्ल नस्ल ख़त्म हो जाएगी। इस्लाम दिने दिन पे बढ़ता रहेगा, फैलता रहेगा, क्योंकि इस्लाम के वैसा पाक मजहब दुनिया में कौन सा भी नहीं है। इस्लाम के वैसा पाक मजहब दुनिया में कौन सा भी नहीं है। तो अब मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, आप लोग हिम्मत से रहो, हिम्मत मत हारो। और अपने उन माँ और बहनों से भी एक मेरी अपील है कि आप लोग सुप्रीम कोर्ट जाइए। अगर सुप्रीम ये मत सोचिए कि सुप्रीम कोर्ट भी यही फैसला देगा, ये आरएसएस की सरकार है, बीजेपी की सरकार है, हमको क्या हासिल होना है, ये चीज़ जहनों में से निकाल दो। बस आप लोगों से एक मेरी अपील है, आ ये चीज़ जहनों में से निकाल दो अपने हक के लिए। यह हमारी ज़ाती लड़ाई नहीं है, यह हमारे इस्लाम की, हम मुसलमानों की है। नकाब, हिजाब, बुरखा, नमाज, अज़ां, ये सारे हम पे आयद होते हैं। और जो हम पे फ़र्ज जैसा नमाज आयद की गई है, अज़ां लाजमी है। ये हराम की औलादे ये बोल लेते हैं, ये लोग मूत्र से बाहर नहीं आते, तो इनके मुँह में जो आया इन्हों बोलते, जो मुँह में आया इनके इन्हों बोलते। अगरचे ये लोग मूत्र और गू से बाहर निकलेंगे तो इनको इंसान भी नजर आएंगे, इंसानियत का काम करेंगे, लेकिन इंसान से या इंसानियत से इनको लेना देना नहीं है। लेकिन इंशाअल्लाह सारी दुनिया सारी दुनिया ये पहली नजर रखे हुई है कि ये लोग जो हरकतें जो कर रहे हैं, इनका खात्मा तय है। इन्हों अपने खुद को, अपने आप पे ये लोग अपने आप को ख़त्म कर रहे हैं और सारी दुनिया इनको थूक रही है, सारी दुनिया इनको थूक रही है। लेकिन इनको ये हाई थूक चाटने वाले है, हाई थूक चाटने वाले, मूत्र पीने वाले, इनको खैर ये थूकने से भी कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, इसलिए लेकिन हम खामोश नहीं बैठ सकते। ये कमबख्त ये समझ रहे हैं जो मुसलमान खामोश रहते हैं, अमन अमान चाहते हैं, एक जहती से रहते हैं, लेकिन ये हमारे अमन अमान को, हमारी शराफत को, हमारी इंसानियत को ये हमारी कमज़ोरी समझने की भूल कर बैठे, जो इनको बहुत महंगी पड़ने वाली है, जो इनको बहुत महंगी पड़ने वाली है। आप लोगों से बस मैं यही कहूँगा, आप लोग हिम्मत मत हारो। खासकर आज का फैसला देखकर आप लोग यही सोच रहे होंगे कि बाबरी मस्जिद के साथ ऐसा हुआ, अब जो है हिजाब के साथ ऐसा हुआ, जबकि इसका कहना है जस्टिस का, इस्लाम से, मुसलमानों से बुरखे का और हिजाब का कोई लेना देना नहीं है कहते। कितना नादान है ये। ये पढ़े लिखे अनपढ़ पे मेरे को हंसी आ रही। ये एक जोक हो गया मालूम। खैर, ये है ही जोकरे साले। ये लोग नशा करते हैं, आप लोगों को मालूम है नशे से बाहर आएंगे तो इनको पता भी चलेगा, लेकिन हमको फ़र्क नहीं पड़ता। इंशाअल्लाह आप लोगों से भी ये अपील करता हूँ मैं, अब दरख्वास्त है मेरी कि आप लोग हिम्मत ना हारे। आज के इस फैसले पे आप लोग सुप्रीम कोर्ट चले जाएं, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का फैसला हमारे साथ रहा तो ठीक है, नहीं रहा तो फिर भी हिम्मत हारने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आगे बात हो चुकी है, आगे यह बताया जा चुका है कि हाई कोर्ट के इस जजमेंट को इंटरनेशनल कोर्ट पे चैलेंज नहीं कर सकते, सुप्रीम कोर्ट के फैसले को इंटरनेशनल कोर्ट में चैलेंज कर सकते। ये आप लोगों को बताना बहुत ज़रूरी था, मेरे को बता दिया मैंने। अब आप लोगों के का जो काम बनता वो करिए। अल्लाह के वास्ते आप लोग हिम्मत मत हारे, नमाज़ों की पाबंदी करिए, माँ बाप की खिदमत करिए, बड़ों के अहकाम पे अमल करिए। अपने इस भाई को भी दुआओं में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम।